हेलो वीवर्स आज का डिजाइन बनाने के लिए हम special trick का यूज़ करेंगे जिसकी help से आप बहुत इजली यह डिजाइन बना सकती है फैबरिक को हम double fold कर लेंगे और double fold करने के बाद 2-2 इंच की लंबाई पर इस तरह से मार्क कर लेंगे और इसे स्टेट लाइन की साथ अच्छे से हाइलाइट करेंगे इसके बाद फैबरिक को सेंटर से लेते हुए दो-दो इंच की मार्किंग हम फिर से कर लेंगे फैबरिक को फोल्ट करने का फाइदा यह होगा कि दोनों साइड हमारी मार्किंग एक साथ ही हो जाएगी इसे भी अच्छे से ऐसे हम स्टेट लाइन की साथ हाइलाइट करेंगे और फैबरिक को ऐसे ही हम दो-इंच की लंबाई तक कट कर लेंगे दोनों साइड से एक साथ ही हमारा फैबरिक कट हो जाएगा और हमारे फैब्रिक का कट इस तरह साया है साइड से हम इस फैब्रिक को कट कर लेंगे जो हमारा एक्स्टर फैब्रिक था अब हमें अपने फैब्रिक को इस तरह से फॉल्ड करना है ट्राइंगल की शेप में बन फोल्ड करेंगे इसके बाद हम डबल फोल्ड करेंगे और यहां पर सिलाई लगाएंगे इससे आप बहुत इजली ट्राइंगल शेफ वाला डिजाइन बना सकती है आपको अलग से फैबरिक का यूज करना नहीं पड़ेगा तो इसली गाईज आप इस तरह से इस्ट्रिक की हैल्प से यह डिजाइन बना सकती है स्टेप बाई स्टेप हम पूरे फैबरिक पर यह डिजाइन बना लेंगे इस तरह का डिजाइन आप ट्राउसर, स्लीव या फिर दामन पर भी बहुत इसली बना सकती है गाईज, नेक डिजाइन, स्लीव डिजाइन, एंट आउजन डिजाइन से रिलेटीर वीडियो आपको चैनल पर मिलेगी अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल पर विजिट जरूर करें यह हमारा बैक साइड होगा, फ्रेंट साइड हमारा इधार आएगा अब एक सैंटिमीटर का गैप रखते हुए या फिर देट सैंटिमीटर का हम फ्रेंट साइड में इस तरह से पिंटक्स बना लेंगे इस डिजाइन को हमें थोड़ा से अट्रेक्टिव बनाना है इसके बाद फिर से हम एक सैंटिमीटर का गैप रखेंगे और एक और पिंटक्स बनाएंगे आई थिंग आईज आपको हमारी है ट्री काफी पसंद आई होगी तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें इसके बाद हम डेड इंच का एक्स्रा मार्जन रखते हुए फैबरिक को इस थरह से कट कर लेंगे फैबरिक को कट करने के बाद अब हम इन दोनों फैबरिक के सैंटर में यह जोईन वाली लैस को अटेच करेंगे सबसे पहले हम डिजाइन वाले फैबरिक के साथ फ्रेंट साइट पर इस थरह से रखते हुए इस रैस को अटेच कर लेंगे गाईज हमें कमेंट्स बोक्स में अपने कमेंट्स जरूर भेजें किया आपको यह डिजाइन कैसा लगा और आप किस टाइप के डिजाइन देखना पसंद करेंगी इसकी बाद इसे अंदर की तरफ फॉल करेंगे और किनारी पर एक और सिलाई करकर इसे अच्छे से फिनिशिंग देंगे फ्रेंट साइट पर आप सिलाई जरूर करें इसे फैबरिक में फिनिशिंग आती है अब इस फैबरिक को हम अपने ट्राउजर यसली के साथ अटेच करेंगे और फिर से इसी प्रोसेस को दोराएंगे तो गाइस अगर आप इस तरह के डिजाइन और देखना चाहते हैं तो चैनल पर विजिट जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिलकुर न भूलें ताकि हम जब भी वीडियो अप्लोड करें आप उससे हैल्प उठा सकें डिजाइन हमारा इस तरह से कंप्लीट होगा इसके बाद हम दो पिंटर्स उपर की साइड भी बना लेंगे चलिए आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए पिंटर्स को तयार कर लेते हैं और हमारा यह ब्यूटिफुल सा सिंपल सा डिजाइन इस तरह से बनकर तयार है इस तरह का डिजाइन आप टाउसर के साथ बनाएं तो वो भी बहुत ही ब्यूटिफुल लगेगा इसे आप थोड़ा सा और एक्टरक्टी बना सकती हैं उपर की साइड इसमें लैस को टेच करके